हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel tasty food with Riya में। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी रेसिपी। आप इसे स्नैक के रूप में रख सकते हैं और इसे दस से बारह दिन स्टोर करके भी रखा जा सकता है। तो दोस्तों, आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर देना और ऐसी ही रेसिपी पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा, उसमें डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच अजवाइन को क्रश करके डाला है जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आए। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हमें अच्छा सा डो लगाकर तैयार करना है। जैसा हम पराठा पूड़ी के लिए लगाते हैं सेम वैसा ही डो हमें लगाकर यहाँ पर तैयार करना है। बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। तो मीडियम डो को हम लगाकर तैयार कर लेते हैं। आप इसे बचे हुए आटे से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास रात का बचा हुआ आटा बच रहा है तो आप इस रेसिपी को बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी बनाकर दे सकते हैं। तो देखिए, मैंने आटे को लगाकर रख दिया है। इसे दस मिनट रेस्ट करने देते हैं, तब तक स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर तीन आलूओं को बॉईल करके लिया है। उसमें डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच जीरा। यहाँ पर एक चम्मच के करीब मैंने ग्रेटेड अदरक लिया है, एक मिर्ची को बारीक चॉप करके डाल दिया है और थोड़ा सा चॉप करके हमने हरा धनिया डाला है। इन सारी चीज़ों को पहले अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। इस स्टफिंग को हमें बिना ऑयल के बनाकर ऐसे ही सीधा सिंपल तैयार करना है और इसमें हम प्याज नहीं डाल रहे हैं क्योंकि हमें स्नैक के रूप में उनको स्टोर करके रखना है और प्याज से हमारा कोई भी स्नैक लंबे टाइम तक नहीं चल सकता क्योंकि प्याज बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, उसमें मॉइस्चर की मात्रा रहती है, इसलिए मैंने प्याज को स्किप कर दिया है। अब देखिए, आटा भी हमारा सेट हो गया है। इसे और थोड़ा सा इस तरीके से मसल लेंगे जिससे और चिकना हो जाएगा और मैं इसे बड़े बड़े दो पार्टों में डिवाइड कर रही हूँ। तो आप जितनी क्वांटिटी में स्नैक बनाकर तैयार करना चाहते हैं उतना आटा लेंगे, उसी हिसाब से उनको पार्टों में डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े बड़े पार्टों में इसको डिवाइड कर लिया है। तो दोनों ही लोइयों को हमें अच्छे से पहले गोल कर लेना है। तो इस तरीके से दोनों हथेलियों से रखकर मैंने इनको गोल कर लिया है। अब प्लेटफॉर्म पर रखकर एक लोई को पहले हमें अच्छा सा बेल कर तैयार करना है, यानी कि मीडियम थिकनेस में, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। और हमें इसको बहुत ही अच्छी तरीके से बड़ा सा रोटी के रूप में ऐसे बेल कर तैयार करना है पहले। तो देखिए मैंने ये अच्छी खासी चौड़ी रोटी बेल ली है और देखिए इस तरह की थिकनेस हमें रखनी है मीडियम साइज़ की। अब इसको इस तरीके से फोल्ड करके रख देते हैं क्योंकि ये रोटी थोड़ी बड़ी है तो इसे प्लेट में रखना इतना आसान नहीं है। अभी दूसरी लोई को उठाना है, उसे भी प्लेटफॉर्म पर रखकर इसी तरीके से सेम साइज की रोटी बेलकर हमें ये तैयार करनी है। तो दोस्तों आप इस स्नैक को रखे हुए आटे से भी बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप आटा तुरंत लगाएं, आपका रात का बचा हुआ आटा है तो उससे भी इसे तैयार किया जा सकता है। बहुत ही आसान है, सिंपल तरीके से। तो दूसरी रोटी को भी मैंने बेल लिया है। अब उस पर हम लगाएंगे अपनी आलू की स्टफिंग। तो जितनी हमें ज़रूरत है उतनी स्टफिंग हम इस पर डालेंगे और उसे चम्मच के बैक साइड से अच्छा सा पतला पतला लेयर के रूप में चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे बहुत ही अच्छी तरीके से। और कोई मोटी जो आलू की है गांठ है उसको भी हमें इस तरीके से मिक्स कर देना है जिससे वो एकदम चिकने सरफेस के रूप में आ जाए। अब जो दूसरी रोटी हमने बेल कर रखी थी उसे इसके ऊपर इस तरीके से हमें ढक देना है, यानी कि दोनों ही रोटियों को आपस में इस तरीके से पहले मैनेज करेंगे और इसके किनारों को एक दूसरे से जॉइंट कर देंगे। अब धीरे धीरे दबाते हुए इसे चारों तरफ से ही हमें रोटी को अच्छे से क्या करना है, फोल्ड करना है, जिससे कि किनारों से हमारी जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकले और रोटियां दोनों ही अच्छे से जॉइंट हो जाएं। तो देखिए मैंने दोनों ही रोटियों को अच्छे से जॉइंट कर लिया है। अब इस पर इस तरीके से प्रेस करते हुए पहले थोड़ा सा बेलन से इसे और हम बेलेंगे, जिससे क्या है ये स्टफिंग और दोनों रोटियों की जो परतें हैं वो अच्छे से एक दूसरे पर चिपक जाएंगी। अब मैं यहाँ पर पिज्ज़ा कटर की सहायता से इस तरीके से इसे पहले लंबी लंबी स्लाइसों में कट कर रही हूँ। हमें ये चौकोर स्लाइस में कट करना है, इसलिए आप अगर पिज्ज़ा कटर नहीं है तो आप चाकू से इसी तरीके से लंबी लंबी स्लाइसों में उसे कट कर लें। अब देखिए दूसरी साइड से भी हमें इसे क्रॉस करते हुए कट करना है क्योंकि हमें ये चौकोर शेप में बनाकर तैयार करनी है इस तरीके से। तो देखिए हर एक बॉक्स बनकर हमारा तैयार हो गया है और इस किनारों से हमें जो एक्स्ट्रा हमारी चपाती के किनारे हैं उनको हटा देना है। उन्हें हम अलग से फ्राई कर लेंगे, फेंकना नहीं है, उन्हें भी फ्राई कर लेंगे, लेकिन उन्हें हम शेप नहीं दे पाएंगे इसलिए उन्हें अलग हटा देते हैं। और जो हमारी चौकोर शेप की पीसेज हैं उनको उठाना है। तो देखिए इस तरीके से दोनों कॉर्नरों को दबाते हुए और जो दो बाकी कॉर्नर हैं उनको भी पीछे की साइड ले जाते हुए इस तरीके से हमें क्रॉस करते हुए उनको जॉइंट करना है। बहुत ही प्यारी सी ये शेप आती है और बहुत ही टेस्टी सा ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार होता है।
सेम ऐसे ही दूसरे पार्ट को उठाना है, दोनों ही साइड से इस तरीके से हमें जोड़ते जाना है। बहुत ही आसानी से सिंपल तरीके से बन जाता है। तो दोनों ही किनारों को पहले एक साइड में जोड़िए, फिर दोनों बाद के किनारों को पीछे ले जाकर जोड़ दीजिए। और देखिए बहुत ही मिनी समोसे जैसी ये अच्छी सी शेप आ रही है और खाने में, देखने में, लुक वाइज भी बहुत ही यमी लगता है ये स्नैक। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती है। घर पर जो चीज़ें हमारी पड़ी हैं उन्हीं से हम इस स्नैक को बनाकर आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं ये सारे पार्टों को अच्छे से पहले बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए ये सारे पीसेज मैंने बना लिए हैं। लास्ट पीस को भी हम बनाकर एक बार देख लेते हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा ये शेप बनकर हमारा तैयार हो गया है। तो सारे पीसेस बना लिए हैं मैंने। यहाँ एक कटोरी में मैंने दो चम्मच के करीब आटा लिया है। आप मैदा ले सकते हैं, कॉर्नफ्लावर ले सकते हैं, जो आपके पास हो, और उसका एक रनिंग सा बैटर बना लेना है, क्योंकि जो स्नैक हम बना रहे हैं उसमें आलू की स्टफिंग है और वो किनारों से खुला हुआ है। अगर उस पर हम इस तरीके से बाइंड ना करेंगे तो फ्राई करते टाइम वो निकलने लग जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हम उसमें घोल में डिप करेंगे एक एक पार्ट को और फोक की सहायता से निकाल कर हमें फ्राई पैन में डालना है। तो यहाँ पर ऑयल को मैंने गर्म होने रख दिया था। अब देखिए एक एक पीस को इस तरीके से हमें उठाकर फ्राई होने के लिए डालना है। धीरे धीरे करके हम सारे पीसेस को डाल लेंगे। तो देखिए सबको डिप करके मैंने फ्राई होने के लिए डाल दिया है। तो मेरा पैन थोड़ा चौड़ा है तो इसमें एक ही बार में मेरे सारे Snacks आ गए हैं। आपके पास ज़्यादा बनाने हैं क्वांटिटी में तो आप उसे दो तीन बैचों में फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए धीरे धीरे हमें इसे चलाते हुए अच्छा सा प्यारा सा गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करना है। तो देखिए मेरे सभी Snacks का अच्छा सा कलर आने लग गया है। अभी हमें इसे थोड़ा सा डार्क और करना है। तो इसी तरीके से दो मिनट इसे चलाते हुए और कुक करते हैं। और देखिए बहुत ही प्यारा सा ये यहाँ पर एक कलर आ गया है। अब हमें इनको निकाल लेना है। तो किसी चलनी या झरी की सहायता से हमें ये सारे Snacks पहले अलग से निकाल लेने हैं, जिससे इसके अंदर जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो हमारा नीचे निकल जाए और हमारे ऑयल फ्री स्नैक हमको मिल जाए। तो सारे Snacks को मैंने यहाँ पर छलनी की सहायता से इस तरीके से निकाल लिया है और इसके ऑयल को भी नीचे निकाल दिया है। तो देखिए गर्मा गर्म Snacks बनकर हमारे तैयार हैं। तो बताइए दोस्तों अपनी कमेंट में मुझे ये रेसिपी आपको कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी में।